Hello friends, हमारे YouTube channel university academy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। Software Engineering सब्जेक्ट के लेक्चर सीरीज में आज हम बात करेंगे prototype model की। So prototype model, it is a software development life cycle model जिसको कि यूज करके किसी भी सॉफ्टवेयर का डेवलपमेंट किया जा सकता है। अब यहाँ पे अगर इस टर्म प्रोटोटाइप की बात करें तो सिंपल टर्म्स में प्रोटोटाइप का मतलब यह है कि it is a dummy representation of the original system, यानी कि कोई भी एक्चुअल सिस्टम को बनाने से पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे उस सिस्टम का एक डमी वर्जन क्रिएट कर लेते हैं एंड क्रिएट करने के बाद वो यूजर को देते हैं चेक करने के लिए कि if this dummy version it consist all the requirements or not, यानी कि इनिशियली यहाँ पे जो भी रिक्वायरमेंट्स यूजर ने दी थी, जिस यूजर ने बताई थी कि उसे उस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर में ये सारी रिक्वायरमेंट चाहिए at the time of requirement gathering, उसको इनकॉर्पोरेट करके एक यहाँ पे उसका डमी वर्जन, एक प्रोटोटाइप क्रिएट किया जाता है एंड प्रोटोटाइप को क्रिएट करने के बाद उसको कस्टमर को देते हैं इवैल्यूएशन के लिए कि चेक करो कि इस पर्टिकुलर प्रोटोटाइप में जो भी चीजें आपने इनिशियली बताई थी, जो रिक्वायरमेंट्स आपने यहाँ पे बताई थी, वो सारी चीजें यहाँ पे इसमें अवेलेबल है या नहीं। अब if this prototype is accepted by the user, that means कि if this prototype holds all the requirement, तो अभी क्या करेंगे, इसके बाद जो भी फेजेस हैं डेवलपमेंट के, that is designing, coding, testing and maintenance, ये सारे फेजेस यहाँ पे, यानी कि ये सारे फेजेस यहाँ पे अभी कैरिड आउट होंगे। एंड इसके बाद अब सपोज यहाँ पे जो डमी वर्जन था, जो प्रोटोटाइप बनाया गया था, अगर उसमें कुछ रिक्वायरमेंट्स मिसमैच है या कुछ यहाँ पे यूजर नई रिक्वायरमेंट ऐड करना चाहता है या कुछ ऐसे रिक्वायरमेंट जिनको वो रिमूव करना चाहता है, तो सिंपली यहाँ पे यूजर डेवलपर को बताएगा कि सो एंड सो रिक्वायरमेंट यहाँ पे ऐड करना है, कुछ रिफाइनमेंट करना है, ये सारी चीजें। Then developer क्या करेगा, इन सारे रिक्वायरमेंट को इनकॉर्पोरेट करेगा उस डमी वर्जन में एंड then उसके बाद फिर से यहाँ पे डिजाइनिंग एंड then ये प्रोसेस तब तक चलता रहेगा जब तक कि यूजर यहाँ पे सेटिस्फाई नहीं हो जाता है कि ये जो आपने बनाया है डमी वर्जन वो सारी की सारी फीचर्स को होल्ड कर रहा है या नहीं कर रहा है। अब एक बार मान लीजिए ये सारी चीजें रेडी हो गई कि इस प्रोटोटाइप में सारी चीजें मिल गई कि अब यूजर सेटिस्फाई है, तो उसके बाद ये सारे फेजेस यहाँ पे कंप्लीट होंगे एंड इस तरीके से ये prototype model डेवलपमेंट करेगा। अब यहाँ पे अगर बात करें कि इस मॉडल को कब कब यूज किया जा सकता है, तो सिंपली यहाँ पे कुछ टर्म्स मैंने मेंशन किए हैं।
यहाँ पे मैंने आपको बताया कि user requirements are randomly changing, means यहाँ बार बार यूजर्स अपनी रिक्वायरमेंट को चेंज कर रहे हैं। So this model can be used where changing requirements, यानी कि यूजर की रिक्वायरमेंट जहां पे बार बार चेंज हो रही है, यूजर किसी भी एक पर्टिकुलर रिक्वायरमेंट पे फिक्स नहीं हो रहा है, उसे लगता है कि अब कुछ रिक्वायरमेंट्स यहाँ पे ऐड और रिमूव कराया जा सकता है। So in that case this model, prototype model can be used. अब दूसरा यहाँ पे है कि risk is a major factor. मान लीजिए कोई आपका कोई डेवलपर ऐसा प्रोजेक्ट शुरू करता है, ऐसा सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट बनाना चाहता है जिसमें उसे लगता है कि कॉस्ट और बहुत ही ज्यादा है, मीन्स वहां पे उसको लगता है कि अगर मान लीजिए बिना ये प्रोटोटाइप बनाए अगर क्लासिकल वाटरफॉल को यूज करके वो सारे फेजेस अगर यहाँ पे अकम्प्लिश कर दे, then उस केस में क्या होगा, जो भी कॉस्ट होगी वो पूरे फेजेस के डेवलपमेंट में जो भी कॉस्ट यहाँ पे आएगी और उसके बाद यहाँ पे यूजर को देगा, तो ये सारी की सारी कॉस्ट अगर यहाँ पे यूजर रिक्वायरमेंट चेंज करता है तो इस डेवलपमेंट फेजेस में जो भी कॉस्ट आई थी अभी यहाँ पे वेस्ट हो जाएगी। सो रिस्क ये क्या करता है, ये मॉडल इनिशियली ही रिस्क को आइडेंटिफाई कर लेता है। इसी में प्रोटोटाइप बनाने के बाद वो देख लेता है कि कहाँ पे रिस्क ज्यादा हो सकता है किस टाइप के प्रोजेक्ट में। अगर जिस प्रोजेक्ट में लगता है कि हाई रिस्क है, सो इन that case ये मॉडल यूज करेगा जिससे इनिशियल लेवल पे ही पता चल जाए कि यूजर की एक्चुअल रिक्वायरमेंट क्या है। तो ये है आपका सिनेरियो जहां पे ये मॉडल यूज किया जा सकता है। अब अगर इसके एडवांटेजेस की बात करें कि इस मॉडल के क्या क्या फायदे हैं हमें, तो फायदे सिंपली ये है कि आप यहाँ पे देख रहे हो कि बहुत ही इनिशियल लेवल पे ही एरर्स हमें पता चल जा रही है, क्योंकि यहीं पे हमने प्रोटोटाइप बनाया और यूजर को दे दिया, यूजर ने उसको चेक किया सही है, तब उसके बाद एक्चुअल डेवलपमेंट यहाँ पे स्टार्ट हुआ। So major advantage is errors can be detected much earlier. Initial phases में ही हम एरर को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। Next advantage is quicker user feedback is available, because यहीं पे यूजर का इंटरेक्शन है, यहाँ पे इसका प्रोविजन दिया गया है, तो यहाँ पे क्विकर यूजर फीडबैक अवेलेबल है कि शुरू के लेवल यहीं पे हम यूजर से फीडबैक ले ले रहे हैं, हम सारे डेवलपमेंट के फेजेस को कंप्लीट होने का वेट नहीं कर रहे हैं, रादर हम यहीं पे यूजर को वो डमी प्रोटोटाइप प्रोवाइड कर दे रहे हैं एंड उसका क्या क्या फीडबैक है उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के बारे में वो रिक्वायरमेंट यहीं से गैदर कर ले रहे हैं एंड then अगर कोई चेंजिंग रिक्वायरमेंट है तो इसको यहाँ पे इनकॉर्पोरेट कर ले रहे हैं। तो ये भी एक इसका मेजर एडवांटेज है। After that next is users are actively involved in development. इससे पहले हमने जो भी पढ़ा क्लासिकल वाटरफॉल मॉडल या इटरेटिव वाटरफॉल मॉडल, तो उसमें इस टाइप का कोई प्रोविजन नहीं था कि बार बार आप यूजर से इंटरेक्ट कर सको। एक बार इनिशियल रिक्वायरमेंट गैदरिंग के टाइम एंड लास्ट में हम सिर्फ यूजर से इंटरेक्ट करते थे, बट इन this case यहाँ पे बार बार अगर हम रिक्वायरमेंट यहीं पे अगर चेंज कर रहे हैं तो यूजर्स यहाँ पे एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं इन the development.
अब अगर इसके डिसएडवांटेजेस की बात करें तो ये तो थे एडवांटेजेस। अब इसके बाद डिसएडवांटेजेस क्या क्या हैं। मेजर इसका जो डिसएडवांटेज है वो ये कि सपोज इस फेज पे, यहीं पे जहां पे प्रोटोटाइप बनाया जा रहा है, डिजाइन किया गया, then prototype बनाया गया, फिर कस्टमर को दिया गया, कस्टमर ने उसमें चेंजेस सजेस्ट किए, फिर अगर रिक्वायरमेंट चेंज करनी है तो इसमें बहुत सारा टाइम वेस्ट होता है। That means अगर बार बार यहाँ पे यूजर अपनी रिक्वायरमेंट्स चेंज करता जा रहा है तो तब तक डेवलपमेंट नहीं स्टार्ट हो सकता है जब तक कि यहाँ पे यूजर उस पर एग्री नहीं करता है। और बार बार अगर यूजर जितना ही ज्यादा टाइम लेगा यहाँ पे उस रिक्वायरमेंट्स पे एग्री होने के लिए, उतना ही टाइम यहाँ पे डेवलपमेंट में लगेगा। तो इस तरीके से ये इसका मेजर डिसएडवांटेज है। This is a time taking model. Means अगर हम ये you model use करते हैं तो बहुत ही ज्यादा टाइम इसमें डेवलपमेंट प्रोसेस में यूज होगा। अब इसके बाद नेक्स्ट डिसएडवांटेज है increases complexity of the system. So simply complexity का मतलब ये है कि जितनी ज्यादा बार ये रिक्वायरमेंट चेंज होगी उतनी ज्यादा ही यहाँ पे रिसोर्सेज यूज होंगे, वो वेस्ट भी होंगे। Then again and again इस रिक्वायरमेंट्स को रिफाइन करने में सो जो डेवलपमेंट होगा सिस्टम का, एक ये कॉम्प्लेक्स डेवलपमेंट होगा। It is not an easy task to understand all the requirements of the user and incorporating them. So इस तरीके से ये इसकी डिसएडवांटेजेस हैं जो कि इस मॉडल को अगर हम यूज करते हैं तो वो फेस करनी पड़ेंगी हमें फ्यूचर में। So this is all about the prototyping model. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक कर सकते हो और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हो। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप उसको सब्सक्राइब भी कर सकते हो। Thank you so much.